कुदेव जो पी असी महोगे बाबाल इन रात पड़ना है मजा वो धामाल कावबर ले थसरे ठेन सन अरे कावबर ले थसरे ठेन सन जब अपसर बनके तेकर पेधामाल ये कैसे होगा से हेलो फ्रेंज स्वागत है आपकर कॉंपिटिशन कम्यूनिटी के टॉप एमसी क्यू सीरीज में जिसमें कल तक हमने पढ़ा था कि कल्चूरी वंस के अंतरगत कौन-कौन से प्रमुख सासक हैं प्रमुख सासकों की क्या-क्या विशेज जानकारिया हैं उन विशेज जानकारियों में जो जो अच्छे क्वेशन बन सकते थे वो आपको कराया गया था उसी क्रम में आगे बढ़ते हुए आज का हमारा टॉपिक क्या है मराठा सासन मराठा सासन को हम दो भागों में बाट कर पढ़ेंगे पहले पाट के अंतरगर सबसे पहले मैं अभी आपको मराठा सासन का स्वरूख एक्स्प्लेइन कर दूँगा उसके बाद मैं बताऊंगा कि आज का जो हमारा टॉपिक है उसमें हम क्या-क्या पढ़ेंगे और कल जो हम लोग अगला वीडियो आएगा उसमें हम लोग क्या-क्या पढ़ेंगे उससे पहले सब के सब जितने आप online आया हैं सब वीडियो को like कर दें, comment कर दें और अपने friends को क्या कर दें, share कर दें, देखते हैं मराठा सासन सबसे पहले हम अपना पहला question देख लेते हैं पहला question देखने के बाद हम देखेंगे कि जो 36 गड़ है उसके अंतरगत कैसे मराठा स्वरूप इस्थापित हुआ मराठा सासन क्यों यहाँ पर इस्थापित हुआ कल्चूरियों की क्या कमिया थी उन कमियों के कारण कैसे मराठा सासन यहाँ पर इस्थापित हुआ इन सभी चीजों के बारे में हम क्या करेंगे सबसे पहले एक विस्तरित चर्चा करेंगे पहला question आपको क्या बोड़ रहा है 36 गड़ के रतनपुर राज्य पर आक्रमन करने वाला मराठा सेन पती निम्न लिखित में से कौन था ठीक है क्या पूछ रहा है आपको मराठा सेन पती कौन था जिसने 36 गड़ पर क्या किया था आक्रमन किया था तो इसका आंसर तो आप सबको पता ही होगा आंसर क्या है भासकर पन्थ ठीक है कौन है आंसर तो 36 गड़ को मराठा सामराज में सामिल करते हैं अब यहाँ पे हम सबसे पहले देख लेते हैं कि जो मराठा सेनपतिय भासकरपंथ वो किस कल्चुरी सासक पर आक्रमाण करते हैं आक्रमाण के क्या प्रभाव हुए हम सबसे पहले इसी पर चर्चा करते हैं तो आईए हम क्या करें अब सबसे पहले हम चर्चा कर लेते हैं कि कैसे आक्रमण हुआ किस सासक पर आक्रमण हुआ और आक्रमण के क्या-क्या प्रभाव रहे तो हमको पता है कि जब हम क्या देखे थे हम जब देखे थे कल्चूरियों का राजवंस तो कल्चूरियों के राज तक का नाम आपने पढ़ा था जिसका नाम क्या था तो उसका नाम था रगुनातशी मैप बनेreet और मैप में देखेंगे कि आक्रमण आपका कैसे और कहां पर होता है मैप हमने बना लिया है ठीक और मैंने आपको बताया है कि ये जो एरिया है 36 गड़ के बर्रामपूर जीले से लेकर कहा तक का तो आपका मध्य प्रदेश तक का छेत्र किसके अंतरगत आता है तो यहां पर मध्य प्रदेश राज्य है हमने पढ़ लिया है कौन से राज्य है तो मध्य प्रदेश राज्य है इसके नीचे मध्य प्रदेश के जश्ट नीचे से एक राज्य क्या आता है आपका तो महराष्ट जो की राजनान गाउं से लेकर कहा तक तो बीज़ापूर तक का जो जीला है हमारा वहां तक क्या करता है सीमा बनाता है ठीक है अब हमको इस समय पता है कि यहाँ पर ठीक है कहाँ पर तो रतनपूर में कल्चूरी वन्सका सासन रहता है ठीक है कौन से वन्सका सासन है रतनपूर में कल्चूरी वंस का सासन है और कल्चूरी वंस के सासक कौन है यहाँ पर तो रगुनाथ सी है ठीक कल्चूरी वंस के सासक कौन तो रगुनाथ सी क्या रहते हैं कल्चूरी वंस के सासक रहते हैं रगुनाथ सी क्या रहते हैं यहाँ पर कल्चूरी वन्स के सासक है समझ में आ गया, clear है यहाँ तक बात आपको ठीक, आप देखते हैं इनके समकालिन जो 36 गड़ के पडोसी राज्य है वहाँ पर कौन-कौन से जो वन्स है वो सासन कर रहे थे तो यह जो मध्य प्रदेश आप देख रहे हैं यहाँ पर इंदौर एक जगा है ठीक है कौन से जगा इंदौर और इंदौर पर सासन था होलकर वन्स का ठीक है कौन से वन्स का तो इंदौर पर होलकर वन्स का सासन है ठीक, महराष्ट के अंतरगत यह आपका नागपूर और नागपूर में कौन से वंस तो भोशले वंस का सासन है ठीक है कौन से वंस का सासन है तो नागपूर के अंतरगत भोशले वंस का सासन वही नागपूर और नागपूर के अलावा आप देखें पूरे ठीक है कौन से छेतर आपका पूरे तो पूरे म पेशवाओं का सासर रहते हैं तो यह जो नागपूर है नागपूर के अंतरगत भोसलेवंस के सासक रहते हैं रगुजी प्रथम और यह जो रगुजी प्रथम थे इनहीं नहीं क्या किया 36 गड़ के अंतरगत जो रतनपूर राज्य है उस पर आक्रमण किया ठीक है किसके समय में आक्रमण हुआ तो रगुजी प्रथम के सासनकाल में जो भोसलेवंस हैं वो क्या कर रहे हैं आक्रमण कर रहे हैं किसके उपर आक्रमण कर रहे हैं तो कल्चूरियों के उपर आक्रमण अब रगुजी प्रथम के सासंकाल में उनके सेना पती कौन तो भासकर पंत क्या करते हैं रतन पूरुपर आक्रमण करते हैं तो उस समय कल्चुरी वंस के सासक को रहते हैं रगुनाथ सी सासक रहते हैं अब ये जो रगुनाथ सी रहते हैं इस समय रगुनाथ सी के क्या हो जा जाता है पुर्त्त की मिर्त्यू हो जाये रहती है ठीक है रगुनात सीह के पुत्र का क्या हो जाता है यहां निधन हो जाये रहता है जिस समय भासकरपंत का क्या हो रहा है आक्रमन हो रहा है कहां पर आक्रमन हो रहा है तो रतनपूर पर जिस समय भासकरपंत का आक्रमन हो रहा उस समय रघ् disrupt C के पुत्र कौन तो गहना सी के पुत्त क क्या हो जाता है निज्ण Tomb 정부 की रहते हैं एक मातल जो पुत्र है उसकी क्या हो चुक है मृति हो चुकी है तो इससे क्या है वह अत्यंत्य दुखी रहते हैं अब दुख मे साथ ही रगुनासी जो रहते हैं उनका कंट्रोल क्या नहीं रहता अपने सेना के ऊपर नहीं रहता है ठीक है उनका नियंत्रन अपने सेना के ऊपर नहीं रहता क्यूं क्यूंकि साथ वर्स की आयू में तो एक क्या हुए रहते हैं सत्त समाले रहते हैं जिस समय मराठों का आकम हो जाने के कारण दुखी अवस्थ होने के कारण यह क्या कर देते हैं जो रगुनाज सी हैं यह आत्म समर्पन कर देते हैं ठीक है क्या कर देते हैं यह आत्म शमर्पन कर देते हैं ठीक कौन आत्म समर्पन कर दिये सरेंडर किसके अब, ये जो भासकरपंत रहते हैं, ये क्या करते हैं? आत्म समर्पण कर दिया गया है, ठीक है. तो सबसे पहले ये क्या करते हैं? कलचूरियों का राजकोस जप्त कर देते हैं. ठीक साथ ही जो भासकरपंत रहते हैं वो रतनपूर की जनता पर ठीक है कहां की जनता पर तो रतनपूर की जनता पर एक लाख का जुर्माना लगाते हैं ठीक है किसके उपर तो रतनपूर की जनता के उपर एक लाख का जुर्माना साथ ही रतनपूर के राज़ दर्बार में कहाँ पर तो रतनपूर राज़ दर्बार में मराथा प्रतिनिधी के रूप में ठीक है किसके रूप में तो मराथा प्रतिनिधी के रूप में कल्याण गिरी गोसाई को नियुक्त करते हैं मराथा प्रतिनिधी के रूप में कल्यार गिरी गोशाई को नियुक्त करते हैं मराथा प्रतिनिधी के रूप में कल्यार किरी गोशाई को क्या करते हैं नियुक्त करते हैं कौन तो भासकर पंत कल्यार गिरी गोशाई को क्या करते हैं मराख्या-प्रतिन इध्य के रूप में रतन पुर दरबार में नियुकत कर दिए साथ ही रतन पुर की जनता पर एक लाग कर जुर्माना लाजाते हैं और इसके अलाव़ा जो कलचूरियो का राज कोस है इसको भी क्या कर लेते हैं ये जब्त कर लेते हैं समझ में आगया बात है हापे अब ये जो छेत्र है ये पता है हमको कि ये क्या है उतकल वाला छेत्र है उडिसा वाला छेत्र है तो इस उतकल के अंतरगत एक जगह है जिसका नाम रहता है कटक ठीक है अब यहां से आक्रमण करने के उपरांध जो कौन है आपके भासकर पंथ वो कहा जाता है कटक में युद्ध करने जाते हैं और कटक जब युद्ध करने के लिए जाते हैं तो यहां पर इस कटक की युद्ध में भासकर पंथ की मृत्यू हो जाती है अब जब भासकर पंथ की मृत्यू हो जाती है अब जब भासकर पंथ की मृत्यू हो जाती है रगुनासी हैं वो क्या कर लेते हैं इनके मरने के उपरांत फिर से अपने आपको क्या करा लेते हैं ये स्वतंत्र करा लेते हैं ठीक है क्या करा लेते हैं अपने आपको स्वतंत्र करा लेते हैं और 1741 से 45 तक पुना क्या करते हैं ये स्वतंत्र रूप से सासन करते हैं ठीक है जो कल्चूरी है वो मराठो के अधीन कब आए तो 1741 में आए किसके समय आए तो रगुनार सी के समय आए आक्रमर किस ने किया था तो भासकरपंत ने किया था भासकरपंत कौन थे तो भासकरपंत नागपुर के भोसले राजा रगुजी प्रथम के क्या थे सेना पती थे ठीक सब आपको क्या करना है एक इस्टेप याद रखना है एक इस्टोरी के फॉर्म में याद रखना है यहाँ पर रटने वाला काम नहीं करना है ठीक है क्या नहीं करना है यहाँ पर रटने वाला काम नहीं करना है पूरा क्या करन भोशलेवन्स के सासक रगुजी प्रथम सासन कर रहे हैं अब रगुजी प्रथम क्या चाह रहे हैं कि 36 गड़ पर आक्रमन करेंगे ठीक क्या करेंगे 36 गड़ पर आक्रमन करेंगे क्यों आक्रमन करना इनको क्योंकि इनको actually आक्रमन करना रहता है कहाँ पर ओडिशा और ओडिशा से लेकर बंगाल मतलब जो पूर्व के अंतरगत तटीय छेत्र थे उन पर क्या करना था अधिकार करना था ताकि इनका व्यापार क्या हो सके अच्छे से हो सके इस बीच में किसी प्रकार की कोई बाधा ना हो करके सबसे पहले हो क्या करते हैं कल्चूरियों पर विजय प्राप्त करने की कोशिज करते हैं सबसे पहले कल्चूरियों पर हम विजय प्राप्त कर लेते हैं और वहां से भी क्या कर लेते हैं हम धन इकठा कर लेते हैं ऐसा सोच रहता है किसका तो रगुजी प्रतम का समझ में आ रहा है बात इनका फिर ये क्या करे अपने सेना पती को भेज रहे हैं कि इनको भासकरपन को कहां पर आक्रमर करने के लिए रतनपूर में जब रतनपूर में 1741 में पहुच रहे हैं कौन भासकरपन तो उस समय जो रगुनाज सी है उनके पुत्र का क्या हो चुका है निधन हो चुका है जिससे क्या है वो सोका ग्रस्त है सोक अवस्था में है दूसरा इनकी उम्र 68 वर्स हो चुकी है जिससे सेना पर या अपनी प्रजा पर इनका कंट्रोल क्या नहीं है अच्छे से नहीं है मतलब इनके सहयोगी क्या है यहाँ पर कम है इन सभी कारणों से जो रगुनाज सी है वो क्या कर दे रहे हैं यहाँ पर आत्म समर्पन कर दे रहे हैं किसके समक्ष भासकर पंथ के समक्ष भासकार पंथ फिर क्या कर रहे हैं सबसे पहले तो कल्चूरियों का राजकोस जब्त कर ले रहे हैं क्यों क्योंकि इनको चाहिए भई पैसा है ना मुला चाहिए का पैसा तो पैसा चाहिए तो का कर लिस तो कल्चूरिक राजकोसला जब्त कर लिस एक खर अलावा का रतनपू पुर्राजदरबार के अंतरगत क्या क्या गतिविधी चल रही है कैसे सासन विवस्ता संचालित की जा रही है इन सभी की जानकारी लगातार प्राप्त करने के लिए अपना एक प्रतिनीधी क्या कर दिये यहां पर ये नियुक्त कर दिये प्रतिनीधी का नाम क्या कल्यार गि कुली नगीर को रतन पूर से बाहर कर देते हैं और पुना स्वतन्त्र रूप से सासन करते हैं ठीक, 1741 से 45 तक वो पुना सासन करते हैं और 1745 में उनकी मृत्तिव हो जाती है जिसके उपरान जो मोहन सी रहते हैं वो मराठों के सहयोग से क्या करते हैं कल्चुलियों की सत्ता या रतनपूर का सासन प्राप्त करते हैं बना लिए ये भासकरपंत आक्रमन की है सारा इस्टोरी समझ में आ गया किसी को कुछ डाउट नहीं है न अराम से लिख लेंगे आप अराम से दो और चार नंबर में भी जो मराथा आक्रमन का प्रभाव है या मराथा आक्रमन का जो कारण है तीजगर के अंतरगर प्रारभिक रूप से इसको भी आप अराम से बता सकते हैं मिन्स के अंसर राइटिंग में समझ में आ रहा है आपको सिर्फ क्या करना है आपको मैप याद रखना है और मैप के साथ में जो मैंने तीन चार फैक्ट आपको बताए है वो आपको याद रखना है आप क्या कर पाएंगे अराम से अपना अंसर राइटिंग भी मराठा आक्रमण के कारण पर कर पाएंगे क्लियर है यहाँ तर देखते हैं अब हमारा दूसरा क्वेस्चन दूसरा क्वेस्चन बोड़ रहा है निम्नलिखित कथन पढ़िये क्या बोड़ रहा है निम्नलिखित कथनों को पढ़ने बोड़ रहा है पढ़ लेते हैं पहले अब पढ़ने बोड़ रहा है क्वेस्चन तो सबसे पहला क्या बोड़ रहा है नागपूर के राजा रगु जी भोसला के सेना पती भासकर पंत ने रतनपूर पर आक्रमण किया दूसरा बोड़ रहा है रतनपूर राज्य की सेना ने मराथों से युद्ध किया तीसरा बोड़ रहा है रतनपूर का राजा युद्ध करते हुए मारा गया अब हमको क्या करना है, सही उत्तर हमको चुनना है, क्या बोड़ रहे, एक, दो, एवं, तीन सही है, एक, एवं, दो सही है, दो, एवं, तीन सही है, केवल एक सही है, जल्दी लगाई ये अपना आंसर, क्या होता है, आपका आंसर देखता हूँ मैं, जल्दी लगाई आंसर आ आपकरमप किया अभी जश्ठ हम ने देखा इनके जो सेना पती थे भासकरपंद वो क्या कर रहे हैं आपकरमप कर रहे हैं इसमें कोई सक्त वाली बात ने हैं कर थिक नहीं के बतार स्ऩudसरे कर रहे ओज्टे कि दूसरा तो रगुनात सिं आत्मसमर्पण कर दे रीस क्यों आत्मसमर्पण किया तो डोकळा हो गरी यो क्या चेख सोकघ्ष्थी लडीक सक्ति ने रीस तो ये कथन क्या हो जा रहा है आपका गलत हो जा रहा है फिर क्या पोड़ा है रतनपूर का राजा युद्ध करते हैं मारा गया तीसरा कथन दूसरा अगर आपको पता है तीसरा आप क्या कर सकते हैं आटोमेटिक कर सकते हैं जब आत्मा समर्पन कर दिये तो युद्ध वाली अगला question board है रतनपूर में राम मंदिर निर्मित कराने वाले मराठा सासक का नाम क्या था जल्दी अपना अंसर दीजिए लगा लिए अंसर इसका अंसर तो आप अराम से लगा लिए होंगे है ना क्या होगा अंसर तो बिंबा जी भोष ले अब चलते हम थोड़ा मराठा सासन के स्वरूप पर कि कैसे अभी तक हमने देख लिया कि मराठा एक बार आ गये आकर आकरमन किये आकरमन करके सासन कि हड़ गया था तो अब हम देखते हैं मराठा सासन के यहां पर स्वरूप क्या था हेरिंग डालेंगे आप मराठा सासन का स्वरूप मराठा सासन का स्वरूप ठीक तो जो मराठा सासन है वो 36 गड़ में पांच स्वरूपों में सासन करता है सबसे पहला रहता है अप रत्यक्ष मराठा सासन दूसरा है आपका प्रत्यक्ष मराठा सासन तीसरा शूबा सासन चौथा ब्रिटिस अधीन मराठा सासन और पांच वा पुनह मराठा सासन यह क्या है पांच स्वरूप है किसके पांच स्वरूप है तो मराठा सासन के पांच स्वरूप है पहला क्या है आप्रत्यक्ष मराठा सासन का जो समय है वो 1745 से 1758 तक का जो समय है वो आप्रत्यक्ष मराठा सासन का समय है तीक है आप्रत्यक्ष मराठा सासन या इसी को हम बोलते हैं मराठों के अधीन कल्चूरी सासन तीक है मराठों के अधीन कल्चूरी सासन या आप्रत्यक प्रत्यक्षमराठा सासन समझ में आ रहे हैं बात क्लियर है समय क्या 1745 से 1758 से 1787 तक जो समय है वो किसका है तो प्रत्यक्ष मराठा सासन का समय है ठीक है किसका समय है प्रत्यक्ष मराठा सासन का समय है ठीक फिर क्या आपका सूबा सासन सूबा सासन का समय है 1788 से 1818 तक और ब्रिटीस अधीन मराठा सासन का समय है अठारा सो अठारा से अठारा सो तीस और पुना माराथा सासन फिर अठारा सो तीस से अठारा सो चववन तक ठीक है जो प्रत्यक्ष माराथा सासन है इस प्रत्यक्ष माराथा सासन के अंतरगत माराथा सासक बिम्बा जी भोसले क्या करते हैं सासन करते हैं ठीक सुबा सासन के अंतरगत कुल आठ सुबेदार क्या करते हैं सासन करते हैं 36 गड में अभी मैं बढ़ेंगे जब हम लोग सुबा सासन तब देटेल में बताऊंगा अभी आपको 9 सुबेदार भी जानना है तो किस रिपोर्ट के एक और्डिंग आपको 8 ध्यान में रखना ह किस रिपोर्ट के एक और्डिंग आपको 9 सुबेदार ध्यान में रखना है अभी आगे चर्चा करूँगा मैं ठीक ब्रिटिस अधीन मराठा सासन के अंतरगत आप 36 गड के अंतरगत देखेंगे ब्रिटिस अधिक्छक ठीक है क्या देखेंगे ब्रिटिस अधिक्छकों के द्वारा ब्रिटिस सुपरिटेंडेंडेंट के द्वारा क्या किया जाता है 36 गड में सासन किया जाता है ठीक है और कितने ब्रिटिस अधिक्छक नियुक्त हुए तो 6 ब्रिटिस अधिक्छक नियुक्त होते हैं और पुनह मराठा सासन के समय ज जमाज में आ गया, अब यह जो पांच स्वरूप है, इसमें से अप्रत्यक्ष, प्रत्यक्ष और सुभा सासन, इन तीन स्वरूपों पर क्या करेंगे, आज हम चर्चा करेंगे, किस पर किस पर, तो अप्रत्यक्ष मराथा सासन, प्रत्यक्ष मराथा सासन, और सुभा सासन पर हम क्या करेंगे आज चर्चा करेंगे फिर जो नजर आ रहा है आपको बिटिस अधीन मराथा सासन और पुना मराथा सासन इसके अलावा मराथा प्रसासन की मराथा प्रसासन कैसा था ठीक है मराथा प्रसासन के इंतरगत कौन सी व्यवस्ता कैसे चर रही थी कर विवस्था कैसी थी, प्रशाशनिक विवस्था कैसी थी, इन सब को क्या करेंगे, हम कल के अपने वीडियो में कवर करेंगे, समझ में आ रहा है, बात क्लिए रहे हैं तक, अब देखो, आप रत्यक्ष मराथा सासन के अंतरगत, एक आप ध्यान देंगे रतनपूर के कल्चुरी और दूसरा आप ध्यान देंगे रायपूर के कल्चुरी, ठीक है, कहां कहां के, तो रतनपूर के कल्चुरी और रायपूर के कल्चुरी, ठीक है, कहां कहां के रतनपूर के और रायपूर के, आपने पढ़ा है कि रतनपूर क अंतरगास सबसे पहले किसके समय तो रगुनाथ सीह के समय ठीक है क्या होता है मराठो का आक्रमन होता है और 1741 में पहली बार जो कल्चुरी वन्स है या कल्चुरी सासन जो है वो किसके अधीन आता है तो कल्चुरी वन्स या कल्चुरी सासन आपका मराठों के अधीन आता है फिर आप दूसरा ध्यान रखेंगे मोहन सी ठीक है किसको ध्यान रखने आपको मोहन सी मोहन सी जो रहते हैं वो 1745 से 1757 तक ठीक है कब तक तो 1745 से 1757 तक किसके अधीन तो मराठों के अधीन रहकर 36 गड़ में सासन करते हैं यही समय क्या कहलाता है अब रत्यक्ष मराठा सासन का समय कहलाता है क्लियर है अब इसके बाद जो रायपूर है ठीक क्या आपका रायपूर रायपूर के अंतरगत आपको ध्यान रखना है पहले सासक के रूप में अमर सी ठीक है किसको ध्यान रखना है अमर सी 1750 में अमरसी के उपर आक्रमण किया जाता है और अमरसी को क्या कर लिया जाता है अमरसी को भी मराठा समराज्य में सामिल किया जाता है और अमरसी को राइपूर, राजीम और पाटन वाला परगना दे कर उनसे 7000 टकोली प्रती वर्स क्या की जाती है मराठों के द्वारा वसूली जाती है ठीक है सत्रा सो पचास से सत्रा सो तीरपन तक जो अमर सीह रहते हैं वो क्या रहते हैं मराठों के अधीन सासन करते हैं कौन सत्रा सो पचास से सत्रा सो तीरपन तक रायपूर के कल्चूरी सासक अमर सी मराठों के अधीन सासन करते हैं क्लियर है यहां तक किसके अधीन सासन कर रहा है तो मराठों के अधीन सासन कर रहा है 1703 में अमर सी की मृत्य हो जाती है ठीक है 1703 में क्या जाता है अमर सी की मृत्य हो जाती है 1703 में तब उस समय जो अमरसी के पुत्र रहते हैं ठीक है अमरसी के पुत्र कौन तो सीवराज सी अमरसी के पुत्र कौन रहते हैं सीवराज सी ये अमरसी के पुत्र सीवराज सी अपने पिता की मृत्यू के समय कहा गह रहते हैं तिर्थ यात्रा पर गह रहते हैं अपने पिता की मृ की मिर्ध यो जाती है तो जो मराठा सासक रहते हैं वो क्या करते हैं जो बचा एक तेन शेतर रहते हैं वे और तेन शेत्र पर भी क्या कर ले प्रेंथ खर लेते हैं अपना कब् 2500 कर लिए थे हमारे पास उसको भी क्या कर लिया गया है बिंबजी उसको भी मुर्श माफ़ी Bueno रख ले जा एक छेत्र को रख लेना वहाँ पर अपना जीवन दिन चरिया चलाना ऐसा वाला ठीक है और क्या बोलते हैं कि इस छेत्र के अंतरगत जितने भी गाउं है उन सभी गाउं से आप एक एक रूपय क्या कर सकते हैं वसूल सकते हैं ठीक क्या कर सकते हैं आप एक एक र चासन करते हैं 17198 में उनकी खिमन्त्यॡ हो जाती हैं क्लिएर यहां तरह इस ही को क्या बोलते हैं हम अप्रत्यक्ष्मराठा शासन या मराठो के अधीन कल्चूरी सासन कहते हैं क्लिएर आव हम चर्चा करते हैं प्रत्यक्ष मराठा सासन पर प्रत्यक्ष मराठा सासन के अंतरगत प्रत्यक्ष मराठा सासन का आपको समय पूछे तो आप क्या बताएंगे तो बताना है आपको प्रत्यक्ष मराठा सासन का जो समय है वो 1758 से 1787 तक है ठीक है कब तक है 1758 से 1787 तक प्रत्यक्ष मराठा सासन का समय है ठीक इसमें राजा कौ तो राजा रहते हैं बिंबा जी भोसले ठीक है कौन रहते हैं बिंबा जी भोसले प्रत्यक्ष मराठा सासन के क्या रहते हैं सासक रहते हैं बिंबा जी भोसले प्रत्यक्ष मराठा सासन के सासक ठीक इनकी राजधानी राजधानी क्या है तो रतनपूर इनकी पत्नी के नाम याद रखना आप उनकी पत्नी एक तो आपको याद रखना है आनंदी बाई उमा बाई और रमाबाई ठीक है आनन्दी उमा रमा ये तीन क्या है तो ये तीन है मराठा सासत बिंबा जी भोशले की पतनिया ठीक इसके अलावा जो बिंबा जी भोशले हैं इनके समय 1787 में यूरोपिय यात्री ठीक है यूरोपिय यात्री मिश्टर लैकी 36 गड़ आये थे ठीक है कौन आये थे तो मिश्टर लैकी 36 गड़ आये थे ठीक है किनके समय तो बिंबा जी भोशले के समय जो यूरोपिय यात्री यात्री या कौन मिश्टर लैकी ये क्या किये थे 36 गड़ आये थे clear है यहाँ तर ठीक अब बिम्बा जी भोशले जो है इनकी मृत्यू सत्रा 7 दिसंबर 1787 को क्या हो जाती है इनकी मृत्यू हो जाती है ठीक यह basic information हो गया किसके बारे में प्रत्यक्ष मराठा सासन के अंतरगत सासक बिम्बा जी भोशले के बारे में अब हमको पता है कि नागपूर है ना नागपूर के अधीन क्या है इस समय 36 गड़ है नागपूर के अधीन क्या 36 गड़ तो नागपूर के अंतरगत कौन सासक है एक आपके रगुजी प्रथम और रगुजी प्रथम ने अपने पुत्र, पुत्र का नाम क्या तो बिम्बा जी भोशले पुत्र बिम्बा जी भोशले क्या करते हैं, चतिस गड़ में सासन के लिए नियुक्त करते हैं अब हम आगे देखते हैं कि बिम्बजी भोषले हैं इनके द्वारा 36 गड़ के अंतरगड क्या क्या कार्य किये गए बिम्बजी भोषले के सबसे पहले हम देखते हैं प्रशाशनिक कार्य कि बिम्बजी भोषले के द्वारा प्रशाशन के छेत्र में क्या क्या कार्य किये गए ठीक प्रशाशनिक कार्य प्रशाशनिक कार्य के अंतरगड एक सबसे पहले देखते हैं कि प्रशाशनिक सुधार इन्होंने प्रशाशनिक सुधार क्या किया ठीक प्रसाशनिक सुधार इनके द्वारा क्या किया गया इसके बारे हम क्या करते हैं हम सबसे पहले चर्चा करते हैं अब प्रसाशनिक सुधार की बात करें तो प्रसाशनिक आधार पर इससे पहले कल की वीडियो में हमने देखा था कि जो 1758 से पहले आप देखेंगे 1758 से पहले और देखना है आपको 1758 के बाद तो 1758 से पहले कल्चूरी सासक सासन कर रहे हैं और कल्चूरियों के अंतरगत हम पढ़े थे कि संपूर्ण जो राज्य है या संपूर्ण जो प्रांत है वो किस में विभाजित होता था तो मंडल में विभाजित होता था फिर मंडल किस में विभाजित था तो गड़ में विभाजित था और गड़ किस में विभाजित था तो बारहो में और बारहो किस में विभाजित था तो बारहो ग्राम में विभाजित था समझ में आ गया अब इसके उपरांत जब 1758 के बाद किसका सासन आता है बिम्बा जी भोषले का सासन आता है तो उन्होंने कल्चूरियों द्वारा इस्थापित ये मंडल और साथ में बारहो मंडल एवं बारहो इकाई को क्या कर दिया समाप्त कर दिया तो बिंबजी भोषले ने कल्चूरियों द्वारा इस्थापित मंडल एवं बार्वो इकाई को क्या कर दिया समाप्त कर दिया अब मंडल एवं बार्वो इकाई को समाप्त कर दिये तो 36 गड़ के अंतरगत अब प्रशाशनिक जो धाचा है वो कैसे कारेकर है प्रांत के अंतरगत क्या आपका गड़ और गड़ के अंतरगत सीधा क्या आपका ग्राम ठीक है अब 36 गड़ के अंतरगत प्रसाशनिक धाचा कैसा है तो प्रांत के अंतरगत गड़ और गड़ के अंतरगत क्या आपका ग्राम ठीक है प्रांत जो है तो प्रांत में कौन न्यूक्त होते थे तो राजा न्यूक्त होते थे गड़ में कौन न्यूक्त होते थे तो गड़ में इस समय दिवान न्यूक्त होते थे और ग्राम में गौटिया ठीक है इनका तो हम पढ़ लिये थे प्रांत, प्रांत में राजा मंडल में मंडला दीपती गड़ में गड़ा दीपती बारो में दाउ और ग्राम में गौटिया अब प्रांत में राजा गड़ में दिवान और ग्राम में गौटिया इसके अलावा जो बिंबा जी भोसले हैं ठीक है कौन? बिंबा जी भोसले ये परगनापध्यती लाने का असफल प्रयास करते हैं ठीक है क्या करते हैं? परगणा नहीं पद्यती लाने का असफल प्रयास आगे हम देखेंगे कि ये जो आप प्रसासनिक धाचा देख रहें कल्चूरियों में, पर बिम्बा जी भोसले के में इस प्रसासनिक धाचा में क्या होगा एक और परिवर्तन आएगा ठीक है इस प्रसासनिक धाचे के अंतरगर प्रांत को क्या किया जाता है प्रांत को परगनों में बाटा जाएगा जैसे अभी आप देख रहे हैं प्रांत प्रांत क्या है गड़ अब गड़ फिर किसमें बटा है तो ग्राम में बटा है तो अभी आगे हम देखेंगे अभी जर्चा नहीं करता इसको तो प्रांथ क्या हो जाएगा परगनों में भाजित हो जाएगा 36 गड़ क्या हो जाता है फिर पुरा प्रसासनिक एकी करण हो जाता है इससे पहले तक 36 जब परगन पद्दती आएगा तो अभी तक क्या रहता है जो 36 गड़ रहता है वो सिवनात नदी के उत्तर में 18 गड़ और सिवनात नदी के दक्षिर में 18 गड़ सिवनाद नदी के उत्तर में 18 गडों के मुख्या ला रतनपूर और सिवनाद नदी के दक्छिर में 18 गडों के मुख्या लाई क्या आपका तो राहएपूर ठीक है कल्चुरियों के समय ऐसी विवस्था कारे कर रही थी जिसको बिंबजी क्या कर देते हैं तो इस समय देखो इनके समय में गड़ वेवस्था तो है ठीक है गड़ वेवस्था है और गड़ों के अधार पर स्युनाद नदी के उत्तर में अठारा गड़ है और स्युनाद नदी के दक्षिन में अठारा गड़ है यह बात तो फिक्स है ठीक है कि स्युनाद नदी के उत रतनपुर का प्रसाथ समय रहित है लेकिन डख्षेड में 18 गडड है और उसके उत्तर में 18 गड़ है लेकिन जो 33 गड़ है उनका उनका MP2 रहता हैं तो जो कलचुरियों ऑस 곡 pag इसके उपरान जो विंबा जी भोषले हैं वो चाहते हैं कि अब ऐसी कोई विवस्था ही न रहे जिसमें हम क्या माने किसी एक नदी को अधार स्वार लाइन माने ठीक है बेस लाइन माने और उसके अधार पर हम तुरे 36 गड़ को क्या करके रखें बांट के रखे वह क्या चाहते थे संपूर 36 गड़ अब जब मैं एक कर दिया हूं तो संपूर 36 गड़ के अंतरगत विवस्था भी क्या होनी चीए एक होनी चीए उसी व पध्यती का सुत्रधार कहा जाता है ठीक इसके अलावा एक चिद्ध्या में रखना कि रतनपूर एवं रायपूर का क्या किया है इन्होंने रतनपूर एवं रायपूर का प्रशासनिक एकी करण किया इन्होंने ठीक है क्या किया प्रशासनिक एकी करण किया रतनपूर यह उम्रायपूर का क्या किया इन्होंने प्रशास्निक एकी करण किया इसके अलावा और क्या कारे किया इन्होंने तो इसके अलावा जो बिम्बा जी भोसले हैं वो प्रशास्निक कार्यों में मराथी भासा का प्रचलन कराया इसके अलावा राजनान गाओं एवं खुजी को नई जमिदारियां बनाई राजनान गाओं एवं खुजी को क्या किया इन्होंने नई जमिदारियां बनाई और इसके अलावा ठीक यहां नीचे लिख देता हूं मैं रतनपूर में नियमित न्यायाले बनवाया ठीक है यह क्या है महत्वपूर्ण काम है किसके तो बिम्बा जी बोश लेके पहला क्या ध्याल में रखना है आपको प्रशाश्निक सुधार ध्याल में रखना है कि 1758 से पहले क्या था तो प्रांथ था, मंडल था, गड़ था, बारो था, ग्राम था ठिक कल्चुरियों के अंतरगत प्रांथ, मंडल, गड़, बारो, ग्राम जिसमें से मंडल और बारोई काई को कौन समाप्त कर दिये बिम्बा जी बोश ले समाप्त कर दिये और अपनी प्रसाशनिक धाचा या अपना प्रसाशनिक जो खाचा वो कैसा तैयार किया तो प्रांत और प्रांत के बाद सीधा क्या गड़ होगा और गड़ के नीचे क्या होगा सीधा ग्राव होगा फिर क्या परगनापद्यती लाने का प्रयास किया लेकिन असफ़ड रहे इसलिए इन्हें क्या कहा जा रहा है परगनापद्यती का सुत्रधार कहा जा रहा है रतनपुर का क्या किया इन्होंने प्रसासनी के की करण किया फिर क्या प्रसासनी कारियों में मराखी भासा का बिंबा जी भोसले का प्रमुख प्रसाशनिक अधिकारी दिवान था ठीक है प्रमुख प्रसाशनिक अधिकारी कौन था मेगू पंडित था भासकर पंद था कि खंडो जी था कि घोडो महादेव था जल्दी से आप अपना आंसर लगाएं लगा लिया आपने आंसर लगा लियक नहीं लगाया लगा लिया तो देखें जो बिंबा जी भोसले के प्रमुख प्रसाशनिक अधिकारी थे वो थे घोडो महादेव ठीक है कौन थे तो प्रमुख प्रसाशनिक अधिकारी इनके घोडो महादेव थे अब होता क्या है कि जब बिंबजी भोषले कहां से तो नागपूर से 36 गड़ आते हैं तो वो अपने साथ क्या करते हैं कुछ अनुभवी वेक्तियों को 36 गड़ लेकर आते हैं ताकि उनको प्रशाषनिक कार्यों में या राज्य के संचालन में उनका सहयोग प्राप्त हो सके और बिंबजी भोषले 36 गड़ राज्य मतलब उस समय रतनपूर राज्य का संचालन क्या कर पाएं अच्छे से कर पाएं इसलिए वो क्या करते हैं तो नागपूर से कुछ लोगों को अपने साथ लेकर आते हैं जिसमें एक वेक्ति हैं जिनका नाम है घोडो महादेव ये क्या थे इनके प्रमुख प्रशासनिक अधिकारी थे दूसरा कृष्ण भट उपाध्ये कृष्ण भट उपाध्ये ये राजपंडित थे इनके ठीक है क्या थे ये तो ये राजपंडित थे क्रिश्ण जी मोहिते ठीक है क्रिश्ण जी मोहिते जो थे ये राजश्व प्रमुख थे क्या थे ये राजश्व प्रमुग इसके अलावा एक वेक्ति हैं जिनका नाम है निलू पंडित निलू पंडित निलू पंडित इनके मुख्य सेना पती थे निलू पंडित क्या थे मुख्य सेना पती थे फिर एक वेक्ति का नाम याद रखना आप कादर खा, ठीक है, यह हमारे हीरो वाला कादर खा नहीं है, ठीक है, यह बिंबा जी भोशले का क्या है, प्रशाष्णिक अधिकारी कादर खा है, चलो कादर खा का आप डायलोग वैलोग सुना तो यार थोड़ा सा कॉमेडियोमेडि कर दो, पढ़ के मुझे भी अच्छ फेमस एक्टर रहे हैं कौन कादर खांग जी, यहां पर कादर खांग जो थे, यह सेन्य विभाग के प्रमुग थे, तीक है, क्या थे, सेन्य विभाग के प्रमुग सेन्य विभाग के प्रमुक्कौन कादर खाँ फिर एक वेक्ति हैं माधाओ रामचंद्र मजुमदार क्या नाम दीख रहे हैं आपको माधाओ रामचंद्र मजुमदार माधाओ रामचंद्र मजुमदार ये जो थे ये लेखा विभाग के प्रमुक थे इसके अलावा एक वेक्ति हैं रामचंद्र बक्षी और रामचंद्र बक्षी जी किला प्रमुक थे किले की सुरक्षा करने वाले प्रमुक वेक्ति कौन रामचंद्र बक्षी और बहुत सारे लोग थे लेकिन मुख्य रूप से आपको इनको याद रखना है आपको प्री बिल्कुल निकलना चाहिए आपके लिए हम क्या कर रहें इतना महनत कर रहें तो आपको भी क्या रहना पड़ेगा डेडिकेटेड रहना पड़ेगा अपनी पढ़ाई के लिए समझ आ रहा है आपको कुछ नहीं मतलब कुछ नहीं सिफ पढ़ाई करना है मतलब पढ़ाई करना है ठीक कोई दोस्तियारी नहीं कोई गर्फरेंड गर्फरेंड नहीं सिफ क्या करना है आपको यहां पर अभी सिर्फ और सिर्फ आपको पढ़ाई करनी है फरवरी तक, ठीक फरवरी के बाद भी करना है, प्री के बाद फिर क्या करना है, आपको मेंस की भी तयारी करनी है, लेकिन जादा आगे करना ही सोचना है हमको अभी, अभी हमको सिर्फ क्या सोचना है, तो सिर्फ प्री तक सोचे, अब प्री को अच्छे से तयार करें, ताकि प्रीक अगर आपका syllabus मजबूत होगा प्रीक को आप अच्छे से तयार रखेंगे तो आपके जितने भी one day exam के होने वाले हैं उसमें भी क्या हो आपको फैदा मिले और आप क्या कर पाएं जल्दी से जल्दी अपना एक job अपना एक post secure कर पाएं समझा रहा है बात आपको चलते अब हम हमारे अगले question में अगला question बोड़ा है बिंबा जी के संदर्व में निम्न लिखित में से सहीं उत्तर चुनिए पहला बोड़ा है बिंबा जी चतिस गडर से प्राप्त भूरा जस्व का कोई इससा नाध्पुर नहीं भेजता थे दू सरा बोड़ा बिंबा जी ने 36 गढ़ में कमविजदारों की नियूक्ति की थी ये कम विजदार हो गया इसको कमविजदार कर लें आप ठीक बताए एक एवuben दो दोनों सही है सिर्फ एक गलत है सिर्फ दो गलत है एक एवन दो दोनों गलत है जल्दी से आप अपना answer चुनें कि कौन सा आंसर जो है जो कौन सा आप्शन है वो क्या है आपका सही है तो मैं थोड़ा सा और चर्चा करता हूं जैसे कि अभी मैंने आप लोग को बदाया था कि नागपूर के अंतरगत कौन राजा है तो रगुजी प्रथम उनके पुत्र कौन तो बिम्बा जी बोशले तो जब नागपूर के अंतरगत किसका सासन चलते रहता है तो उनके दो पुत्रों को आप मुक्षे भूँप से याद रकेंगे आगे मैं दूसरे पुत्र को बारे मिशीर चर्चा करूंगा एक और दूसरे पुत्र बिम्भा किसको सौब देते हैं तो वो 36 गड़ की जिम्मेदारी बिंबजी भोसले को सौब देते हैं तो बिंबजी भोसले सुरू में क्या होते हैं तो नागपुर राजा के प्रतिनिधी के रूप में आकर क्या करते हैं वो क्या करते हैं अपनी स्वतंत्र नीती अपनाते हैं ठीक स्वतंत्र नीती के तहट बिम्बजी बोसले क्या कर रहे थे तो वो यहां के जितने भी जमिदार थे उन जमिदारों के साथ होने वाले समझावते पर या संधी पत्र पर खुद ही हस्ताक्षर करते थे इस बात की पुष्टी वो नागपुर दर्बार से नहीं करवाते थे थे नागपुर दर्बार से इनको अपने किये हुए हस्ताक्षर की पुष्टी कराना आवस्यक नहीं थ साथ ही इस छेत्र के अंतरगत जितना भी कर प्राप्त होता था वो कर क्या करते थे वो खुद ही वसूलते थे और खुद वसूल कर खुद रखते थे उस कर का एक भी रूपिया वो नागपुर दर्बार नहीं भेशते थे मतलब यह यहाँ पर न्यूक्त तो हुए थे किसके रूप में नागपुर राजा के सहयोगी की रूप में लेकिन यहाँ पर न्यूक्त होने के बाद जो बिम्बजी भोसले हैं वो क्या करते हैं यहाँ पर स्वतंत्र नीती अपनाते हैं और एक स्वतंत्र सासक के रूप में सासन करते हैं ठीक समझ में आ गया पहला option आपका सही कही हो जा रहा है विमबाजी 6 गर से प्राप्त भूराजसों का कोई रही हिस्था नागपूर की भीएश थिते थे यह कटन बिल्कुल सहीं है की बिमबाजी जो है वह 36 गर से radiya Keer Laosma का कोई भी हिस्था नागपूर नहीं भेशते थे clear, दूसरा बिंबजी ने 36 गर्मे कमा विजदारों की नियुक्ति की तो ये कथन गलत हो जा रहा है, कमा विजदार आएंगे आगे सुबह सासन में जब सुबह दारों के अंतरगत जो परगने हैं, उस परगने में क्या किया जाता है एक नए अधिकारी की नियुक्ति की जाती है, जिसको हम बोलते हैं क्या कमाविस दार, तो दूसरा कथन क्या हो जा रहा है, गलत हो जा रहा है, क्योंकि हमने देखा था, कि बिम्बजी भोषले के द्वारा क्या किया गया था, तो बिम्बजी भोषले के द्वारा परगना या पुछ रह्य है कि क्यों दोनों सही है नहीं यह कुछ ऑप संप क्या हो गशन हो गया है इक तो सही है फिल हम को कि देश्चेंघ अब हम झानि अगले क्वेस्टिन को अगला क्वेशन बूर्ड है आनंदी भाई 36 गढ़ के निमने लिखित मराठा सासकों की समकालीन थी बिम्बा जी की समकालीन थी की परसो जी की की चिम्रा जी की की वेंको जी की अब इसमें दिया है एक दो तीन की समकालीन थी, दो तीन चार की समकालीन थी, कि एक दो चार की समकालीन थी, कि एक तीन चार की समकालीन थी, जल्दी से आप अपना आंसर दीजिए, लगा लिया आंसर आपने, चलो चर्चा करते हैं, पहला बिंबा जी की तो समकालीन होगी, भाई उनकी पतनी है मैंने पहले ही बताया तो पहला जिस जिस option में पहला है एक है वो क्या होगा सही होगा कहा कहा दिख रहा है आपको A में दिख रहा है C में दिख रहा है और D में दिख रहा है मतलब B तो इसका answer नहीं हो सकता यह clear है पहले ही क्या होगा बी आपका eliminate हो गया दूसरा भी बीमबजी कि मृत्ति होती है कब मैंने बताया 7 December 1787 को भीमबजी की मृत्ति होती है और भीमबजी का कोई पुत्र नहीं होता अपने भाई उनके भाई का नाम रहता है मुधो जी क्या नाम रहता है मुधो जी उस मुधो जी के दृतिय पुत्र चिमणा जी को क्या किये रहते है गोद लिये रहते है तो चिमणा जी भी क्या हो रहा है इनके समकालीन हो रहा है कि इनके समकालीन हो रहा है तो आनंदी भाई के समकालीन हो रहा है बिम्बा जी की मृत्यू प्रान 1787 से 88 तक मात्र एक साल जो चिमणा जी रहते हैं वो क्या करते हैं कुछ समय के लिए सासक बनते हैं 36 गर्में लेकिन 1788 में क्या हो जाती है चिमणा जी की मृत्यू हो जाती है क्या हो जाती है चिमणा जी की मृत्यू हो जाती है समझ में आ गया तो एक और तीन अब कहा नजर आ रहा है आपको सीधा सीधा कहा नजर आ रहा है डी में नजर आ रहा है एक और तीन तो यही क्या हो जाएगा आपका आंसर हो जाएगा ठीक फिर भी चौथा जो है व्यंको जी अब मैं थोड़ा सा चर्चा करता हूं आपके अब नागपूर में कौन सासन कर रहे हैं? रगुजी प्रथम. तो रगुजी प्रथम के समय में 36 गड़ में सासन करने के लिए कौन आए? तो विम्बा जी भोसले आए. ठीक, फिर नागपूर के अंतरगत रगुजी प्रथम क्या कर रहे हैं? अपना उत्रदिकारी किसको नि की जिम्मेदारी सौंबते हैं. ठीक, फिर जो रगुजी द्वितिय हैं, वो उनके उपरांग जो नागपूर की सत्य है, वो किसको मिलती है? परसो जी को मिलती है. और जब परसो जी का सासन आएगा, आगे मैं इन सब चीज़ों को लिख कर भी बताऊंगा आपको. परसो ज आगे हम अभी चर्चा करेंगे. तो आंसर क्या हो जाएगा? आपका एक, तीन और चार. बिम्बा जी, चिम्रा जी और वेंको जी क्या थे? तो आनंदी बाई के समकालीन थे. समझ में आ रहा है बात? अब यहीं पर मैं इनके जो पत्नी हैं बारे में भी एक बार चर्चा कर मा भाई है ना तीन पत्निया तो जब साथ दिसंबर 1787 को बिम्बा जी भोशले का क्या हो जाता है? निधन हो जाता है तो उसके उपरांत जो आनंदी बाई हैं ठीक है? यह कौन? आनंदी बाई. यह 1787 से 1801 तक चतिसगर का सासन जो है वो इनके द्वारा कंट्रोल रहता है ठीक है? टोटली कंट्रोल नहीं रहता है लेकिन इनका क्या रहता है? चतिसगर के सासन पर प्रभाव रहता है ठीक है? तो बिम्बा जी की मृत्य उपरांत आनंदी बाई को क्या हुआ? चतिसगर की स सत्ता प्राप्त हुई ठीक जब आनंदी भाई को सत्ता प्राप्त होती है तो जो राम मंदीर होता है पीछे जो हमने देखा था राम मंदीर है ना तो राम मंदीर में राम टेकरी का जो मंदीर है रतनपूर के अंतरगत जो बिम्बजी द्वारा निर्मित है उस मंदीर में य यह जो आनंदी भाई रहती है यह क्या करती है बिम्बजी भोषले की एक प्रतीमा इस्थापित करवाती है और यह जो प्रतीमा है यह राम मूर्ती के सामने थी हाथ जोड़े हुए अवस्था में ठीक है बगवार राम को हाथ जोड़कर प्रणाम करते हुए बिम्बजी भो बिंबजी भोसले के साथ सती हो जाती है और इनके सती होने का प्रमान रतनपुर के सती चौरा से प्राप्त होता है और तिसरी है कौन रमा भाई रमा भाई जो रहती है ये अपने पती के वियोग में क्या कर लेती है एकांत धारन कर देती है मतलब राजपाट राजपरिवार राजमहल का त्याग कर देती है और वनों में क्या होती है चले जाती है और एकांत धारन कर लेती है कि अब मुझे इंसांसारिक सुखों से क्या कि थे हैं किसी फी प्रकार का कोई भी लगाओ नहीं हैै लिए ऐहां तक समझ में आ गया आनन दी इस नंदी भाई सता समालती है सता समालने के साथ रतनपुर के राम टेक्री मंदीर में विंभन जी भोसले की मुर्ती स्थापित करवाती है ठीक है उमाबाई उमाबाई क्या करती है तो उमाबाई सती हो जाती है किसके सांथ बिंबजी भोषले अपने पती बिंबजी भोषले के सांथ ठीक है इसके जो प्रमाण है वो हमको कहां से प्राप्त होता है तो रतनपूर के सती चोरह से इसका प्रमाण हमको प्राप्त होता है ठीक है तीसरा कौन रमा बाई तो रमा बाई क्या कर लेती है एकांत धारण कर लेती है चलते हैं अगले question में अगला question board है नागपूर के भोसला वन्स के निम्न लिखित में से कौन से व्यक्ति 1758 से 1811 तक 36 गर के सासक रहे ठीक है नागपूर के भोसले वन्स के निम्न लिखित में से कौन से जो व्यक्ति हैं वो 1758 से लेकर 1811 तक सासक रहते हैं ये आपको बताना है मुधो जी, बिंबा जी, चिम्रा जी या व्यंको जी ठीक है अभी आपके साथ चर्चा किया था ठीक, बिंबा जी के बारे में तक आपने पढ़ लिया कि 1758 से 1787 तक क्या कर रहे हैं बिंबा जी यहां पर सासन कर रहे हैं साथ ही मैंने बताया कि जो बिंबा जी हैं वो अपने भाई मुधो जी के पुत्र चिम्रा जी को क्या किये रहते हैं गोद लिये रहते हैं क्योंकि उनका कोई पुत्र नहीं रहता तो उनका जब कोई पुत्र नहीं रहता तो चिम्रा जी क्या होते हैं उनके उत्रदिकारी रहते हैं तो उनके उत्रदिकारी के रूप में 1787 में बिम्बा जी बोशले की मृत्यू उप्रांत कौन सत्त समालते हैं तो चिम्रा जी समालते हैं लेकिन 1788 में ही क्या हो जाती है इनकी मृत्यू हो जाती है 1788 में क्या हो जाती है इनकी मृत्यू हो जाती है किस की मृत्यू हो जाती है तो चिम्रा जी मृत्यू हो जाती है 36 गड़ की जिम्मेदारी सौपी जाती है समझ में आ गया तो 2, 3 और 4 सही है मैंने बताया मुधो जी तो यहाँ पर सासन किये नहीं थे वो बिंबा जी के भाई थे तो 2, 3, 4 आपको कहा नजर आ रहा है तो B में नजर आ रहा है तो answer क्या होगा आपका B इसका answer हो जाएगा clear है, समझ में आ गया देखते हैं अगला question अगला बोर रहा है सुची 1 को सुची 2 से सुमेलित कीजिए ठीक, क्या बोर रहा है? सुची 1 को सुची 2 से सुमेलित कीजिए ठीक, ये फिर से वही है क्या है? इनके सासन का समय दिया हुए है और सासक के नाम दिये हुए है कि कौन सा जो सासक है वो किस समय तक सासन किया तो अभी ज़श्ट हमने देखा तो 1758 से 1787 तक सासन कौन किये थे? तो बिम्बा जी किये थे तो A का 2, ठीक है? A में 2 कहां कहां नजर आ रहा है आपको सीधा B में नजर आ रहा है तो आंसर क्या हो जाएगा आपका? B हो जाएगा फिर भी हम चर्शा कर लेते हैं 1787 से 188 तक कौन? तो चिम्णा जी ये 788 होगा इसको 17 कर ले ना 1788 से 1811 तक कौन? तो व्यंको जी और 1816 से 1818 तक कौन? तो अपका सहाब ने क्या किया था? 36 गड में सासन किया था तो आ का 2, 2 का 4, सा का 1 और दा का 3 ठीक है? क्लियर है? समाझ में आ गया? देखते हैं अगले क्वेशन को अगला क्वेशन बोर रहा है 36 गड में किस भोशले सासक के सासन काल में इस राज्य में सुभा वैवस्था लागू की गई सुभा सासन किसके सासन काल में लागू किया गया? डारेक्ट इसका आंसर बताता हूँ तो व्यंको जी भोशले के समय क्या किया गया? तो 36 गर में सुभा सासन या सुभा विवस्था लागू किया गया पढ़ें इसको एक बार आप पढ़ते हैं हम किसको तो सुभा सासन सबसे पहले सुभा सासन के बारे में हम क्या कर लेते हैं एक विश्त्रित अध्यन कर लेते हैं तो जो सुभा सासन है तो सूबा सासन इस सूबा सासन में पढ़ते हैं सूबा सासन एवं 36 गड़ तो हमने देखा था फिर वही एक बनाते हैं पैटरन हम अपना नागपूर नागपूर के अंतरगत कौन सासन कर रहा है तो 36 गड़ है नागपूर में कौन है सासक तो रगुजी प्रथम है ठीक, रगुजी प्रथम के समय, 36 गर का दाइत्व किसको सौपा जाता है, तो बिम्बा जी भोसले को सौपा जाता है, तो बिम्बा जी भोसले को 36 गर का दाइत्व सौपा जाता है, बिम्बा जी भोसले को 36 गर का दाइत्व सौपा जाता है, बिम्बा जी भोसले की मृत्ती ह कौन रगुजी द्वितिय तो जब रगुजी प्रथम के उपरान नागपूर के सत्ता कौन प्राप्त कर रहे हैं रगुजी द्वितिय प्राप्त कर रहे हैं और जब बिंबा जी भोशले की क्या हो गई मृत्तिय और बिंबा जी भोशले के उपरान चिमणा जी की भी क्या हो गई मृत्ति हो गई तब रगु जी द्वितिये जो रहते हैं ये अपने छोटे भाई व्यंको जी भोशले अपने छोटे भाई व्यंको जी भोशले को क्या करते हैं तो 36 गड़ का सासक न्यूक्त करते हैं ठीक है विंबा जी भोशले के उपरान 36 गड़ का अगला सासा कौन नियुक्त हो रहे तो व्यंको जी 36 गड़ में नियुक्त हो रहे ठीक इसके बाद आप देखेंगे तो यहाँ पर रगुजी दुटी के पुत्र परसो जी ठीक है कौन परसो जी क्या होते हैं नागपूर के क्या कल और फिर पर्सो ठीक आज कल और पर्सो नर्सो को देखेंगे भी आगे हैना अभी पर्सो तक रहते हैं ठीक है पर्सो जी आज कल और पर्सो पर्सो जी जब रहते हैं तो 36 गड़ के अंतरगर सासन का दाई तो जो रहता है वो रहता है अप्पा साहब का ठीक है कौन रह प्रत्यक्ष सासन कहला रहा है लेकिन जब रगु जी दुए अपने छोटे भाई कौन तो व्यंको जी भोषले को क्या करते हैं 36 गड़ का सासत नियुक्त करते हैं तो व्यंको जी भोषले 36 गड़ आना नहीं चाहते थे उनका जो पूरा पुकस था वह भी कहा था तो नागपूर की राजनिती में था नागपूर के साशन करने में उनको भी इंट्रेस्ट था तो लेकिन अब बड़े भाई क्या कर दिये हैं आग्या दे दिये हैं साथ में इनको पढ़ि भी देते हैं भाईया तू मेरा चोटा भाई तो धुर जाकर अपने को राजनीती नहीं करना है ठीक है ऐसा कौन बोल रहा है तो व्यंको जी बोल रहा है ठीक लेकिन बड़ा भाई बोल रहा है तो बड़े भाई का क्या नहीं कर सकता वो तो बड़े भाई का आदर के कारण या बड़े भाई के सम्मान के कारण बोलो या बड़े भ प्रतिनी दी बठाता हूं 36 जो क्या करेगा 36 के सभी कार्यों की देख रेक करेगा और उस देख रेक करने के बाद चतीज गड़ का जितना भी राजा सो लाकर मेरे को देगा उसके बदले उसको मैं पेमेंट देदूंगा है न? तो क्या कर लिए ये एक व्यक्ति नियुक्त करने लग गये कहाँ पर चतीज गड़ में और उस व्यक्ति को क्या बोलते थे? सुवेदार बोलते थे तो ये जो व्यंको जी भोशले हैं ये क्या कर रहे हैं चत्तिस गड़ में सुवेदार नियुक्त कर रहे हैं ठीक है सत्तिस गड़ में क्या कर रहे हैं सुवेदार नियुक्त कर रहे हैं इसलिए व्यंको जी भोशले को हम क्या बोलते हैं तो सुबेदारी व्यवस्था का जन्मदाता बोलते हैं ठीक है क्या बोलते हैं तो सुबेदारी व्यवस्था का जन्मदाता इन्हें कहा जाता है कि इन्हें कहा जाता है तो व्यंको जी भोशले को सुबेदारी विवस्ता का जन्मदाता कहा जाता है समझ में आ गया अब सबसे बड़ा question यह है कि 36 गड़ के अंतरगत कितने सुबेदार थे एक चीज और लिखने यहीं पर कि सुबेदार जो है इनका मुख्याले इनका headquarter क्या था तो इनका headquarter रतन पूर ही था ठीक है क्या था रतन पूर क्या था इनका headquarter इनका मुख्याले था अब 36 गड़ में थे कितने सुबेदार ठीक तो आगे हम पढ़ेंगे आपने एक नाम सुना होगा Mr. Aganyu अभी हम लोग पढ़ेंगे जब क्या पढ़ेंगे हम तो British Adeni Maratha सासन पढ़ेंगे उसमें जब British अधिक्षकों की न्यूक्ति होगी तो इस British अधिक्षकों की न्यूक्ति की अंतरगत आप क्या देखेंगे तो आप देखेंगे दूसरे ब्रिटिस अधिक्षक मिश्टर एगन्यू तो मिश्टर एगन्यू की एक रिपोर्ट है उस रिपोर्ट में कहा गया है कि 36 गड़ के अंतरगत 8 सुबेदार थे कितने सुबेदार थे? 8 सुबेदार थे परन्तु कुछ मराठा अभिलेखों में क्या है? 9 सुबेदारों का उलेख मिलता है ठीक है कि इसमें दो कुछ मराठा अभिलेखों में 9 सुबेदारों का क्या होता है? हमको उलेख मिलता है तो अब देखते हैं हम सुबेदारी विवस्ता सुबेदारी विवस्ता के अंतरगत क्या? तो एक हम देखेंगे व्यंको जी भोशले के अधिन और दूसरा हम देखेंगे अप्पा साहब के अधिन व्यंको जी भोशले के अधिन और दूसरा क्या अप्पा साहब के अधिन तो आप ध्यान रखना कि व्यंको जी भोषले के अधीन पांच और प्लस एक कर रहूं है ठीक है क्यों कर रहूं अभी आगे देखेंगे और अप्पा साहब के अधीन तीन सुवेदार ठीक है अप्पा साहब के अधीन कितने सुवेदार ठीक है किसका नाम याद रखना है महिपत राव दिनकर महिपत राव दिनकर 1788 से 1790 तक क्या करते हैं तो 36 गड़ में सुबेदारी करते हैं दूसरे हैं विठल राव दिनकर विठल राव दिनकर इनका समय है 1790 से 1796 तक विठल राव दिनकर के उपरांत भवानी कालू भवानी कालू 1796 से 1797 तक साजन किये इसके उपरांत केशव गोविन केशव गोविन ने 1797 से 1808 तक साजन किया ठीक है और बिकोजी पिन्री या दिरो कुल लुकर भी इने कहा जाता है जिनका समय है 1808 से 1809 और इसके उपरांत है बिका जी गोपाल बिका जी गोपाल बिका जी गोपाल को दो याद रखना आप इनका साजन काल। पहला आप देखेंगे 1809 से 1811 तक सुबेदार के रूप में और दूसरा आप देखेंगे 1811 से 1816 तक कार्यवाहक राजा के रूप में ठीक किसके रूप में देखेंगे तो कार्यवाहक राजा के रूप में देखेंगे अब मैं थोड़ा सा चर्चा करता हूँ मैंने यहाँ पर लिखा है 5 प्लस 1 और आपको एक गाटा बताया कि एगेन्यू के रिपोर्ट के अनुसार कितना तो 8 सुबेदार और कुछ मराठा अभिलेखों में कितना तो 9 सुबेदार तो जो एगेन्यू का रिपोर्ट है उसमें जो व्यंको जी भोशले के अधीन सुबेदारों की संख्या बताई गई है वो 5 बताई गई है कितना बताया गया है? 5 बताया गया है और उस 5 में उस 5 में ये बिको जी पिंडरी का नाम नहीं है ठीक है किसका नाम नहीं है तो बिको जी पिंडरी का नाम नहीं है बिको जी पिंडरी का नाम कुछ मराठा अभिलेखों में हमको प्राप्त होता है ठीक किसमें प्राप्त होता है तो कुछ मराठा अभिलेखों में प्राप्त होता है तो इसको ध्यान में रखना अगर डारेक्ट आपको मेंसन करके पूछ दे कि एगेन्यू के रिपोर्ट के अनुसार 36 गड़ में व्यंको जी के अधिन कौन सा जो मराथा सुभेदार है वो नहीं था या सुभेदारी के पदपर नहीं था तो कौन नहीं था तो भीको जी पिंडरी नहीं था या पूछ दे मराथा अभी लोग के अनुसार 36 गड़ में व्यंको जी के अधिन कौन कौन से सुभेदारों ने सासन किया तब आप क्या धान देंगी कि भीको जी पिंडरी जो है वो क्या थे तो मराथों का जो सुभेदारी व्यंको जी के अधिन सुभेदार थे ठीक है अब इनके बारे में कुछ फैक जा लिजे कि महिपत राओ दिनकर क्या है तो ये प्रथम सुभेदार है ठीक है इनके द्वारा 36 गड़ के अंतरगत कुछ प्रशाषनिक सुधार किये जाएंगे अभी आगे पढ़ेंगे भवानी कालू ये सबसे कम अउधी के सुभेदार है केसाओ गोविन सबसे लंबी अउधी के सुभेदार है सबसे लंबी अउधी के सुभेदार और विका जी गोपाल व्यंको जी के अधीन अंतिम सुभेदार है अब इसमें आप देख रहे हैं विका जी गोपाल को मैंने दो पोर्शन में क्या किया है डिवाइट किया है दो भागों में इनको बाटा है पहला आप देख रहे हैं अठारा सो नौ से ग्यारा तो अठारा सो नौ से ग्यारा तक ये सुभेदार की रूप में सासन करते हैं अब हमने अभी देखा था कि 1811 में फिर क्या हो जाता है तो 1811 में जो व्यंको जी भोसले हैं उनकी क्या हो जाती है मृत्ति हो जाती है और उनकी मृत्ति के उपरान 36 गड़ का जो देख रेक कडाई तो है वो किसी को नहीं मिले रहता है तो जब तक 36 गड़ का देख रेक कडा करते हैं यहां पर सासन करते हैं तो मराटों के कार वहां राजा के रूप में सासन करते हैं व्यंको जी भोसले आप यहां पर देख रहे हैं इनका समय है 1788 से 1811 तर ठीक अप्पा साहब जो देख रहे हैं इनका समय है ये आएंगे 1816 से 1818 तर ठीक है क्लियर है आपको समझ में आ गया यहां तर अभी देख लेते हैं अप्पा साहब के अधिन कौन कौन सुबेदार थे तो अप्पा साहब के अधिन शका राम हरी सीता राम टाटिया और यादाव राओ दिवाकर ये क्या थे तो अप्पा साहब के अधिन तीन सुबेदार थे ठीक है जब अप्पा साहब का सासन आता है ठीक है किसका सासन आता है अप्पा साहब का सासन आता है तो अप्पा साहब के सासन के समय में जो अप्पा साहब रहते हैं वो चतिजगर के अंतरगत, ये भी क्या करते हैं, देखो, पहले व्यंको जी आ गया, व्यंको जी क्या कर दिया, सुवेदारों के माध्यान से सासन कर दिया, जब परसो जी का सासन चर रहे हैं, तो फाइनली इनको क्या करना था, कारेवाक राजा के रूप में जो कारे कर रहे करते हैं अपा सापको जिम्मेदारी सौंपना उनको को था नहीं है। और उनको क्या चाहिए? पैसा भी चाहिए. तो पैसा चाहिए तो ये जो वेवस्था व्यंको जी ने सुरू की थी, ये वेवस्था क्या लगती है? तो ये वेवस्था अप्पास आपको सही लगती. कि ठीक है भाईया मैं भी यहीं बैटता हूँ सुखेदार नियुकत करता हूँ उन से पैसा लेता हूँ लेकिन इनका लालाज कुछ जाधा बढ़ गया रहता है ठीक है؟ इनको और जाधा पैसा चीए रहता है एक तो सुखेदारी वहस्ताकं रिष्था की नंतरगत जो अप्पा साब है वो क्या कर देते हैं तीन सुवेदारों को कर देते हैं बदल देते हैं सबसे पहले सखराम हरी आते हैं सखराम हरी जैसे उपर से प्रेसल मिल रहे है पैसा और चाहिए तो उपर से प्रेसल मिल रहे है सखराम हरी क्या करेगा नीचे जनता पर प्रेसल देंगा तो खाएगा क्या हद नहीं तो जनता क्या हो जाती है सखराम हरी से बहुत परिसान हो जाती है जो रतनपूर के किसान रहते हैं वो सखराम हरी से बहुत परिसान हो जाते हैं इसके कारण ज्यादा पीसा चीहें तेरे को आते हैं और इनको क्या कर देते हैं गोली से है'lle कोख समय के लिए सिताराम टाटिया आते हैं म linear के यादार रौट राट धिवा कराते हैं अब यादार रौट किसामें क्या होगा कैसे जो सत्ता है ओवे दारी विवस्था से बदल कर ब्रिटिस काल में चली जाएगी आ अंग्रेजों के अधीन आ जाएगा इसके बारे में आगे हम चर्चा करेंगे ठीक है? यह हो गया था question हमारा देखते हैं अगला question अगला question बोड़ रहा है निम्नलिखीत में से कौन सी जोड़ी 36 गर का मराठा सासन एवां कारे सुमेलित है? ठीक है कौन सा कारे सुमेलित है बोड़ रहा है? पहला है ए बिम्बा जी भोशले 36 गर में अधिकार दुसरा बोड़ रव्यंको जी भोशले 36 गर में सुभा चिम्रा जी भोशले 36 गर में मंदिन निर्मार और पूर्सा जी भोशले 36 गर अंग्रेजों को सौपना इन में से जो कौन सा है वो सुमेलित है ठीक, तो हमने देखा था कि BIMBA जी भोसले के समय के 36 गर पर अधिकार हुआ था नहीं, BIMBA जी के भोसले ही जो रगु जी प्रथम है उनके समय ही क्या हो गया था तो 36 गर में अधिकार हो गया था 36 गर में आकर प्रत्यक शुरुप से सासन करने वाले पहले सासन कौन थे तो BIMBA जी भोषले थे clear है आपको समझ में आ गया तो ये option क्या हो गया आपका गलत हो गया विंकी जी भोषले 36 गर में सुबह व्यस्ता ये सही है विंको जी भोषले ने क्या किया थे 36 गर अंग्रेजों को सौपने का जो कार है किसके समय किया जाएगा आगे मैं चर्चा करूँगा ये कथन भी क्या है गलत है आंसर आपको क्या है सुमेलित है पूछ रहे है तो सुमेलित क्या है भी व्यंको जी भोसले 36 गर में सुबा सासन के जन्मत आता थे अभी हमने डिटे 80-90 तक था कि 90-95 था, 90-96 था कि 96-98 जल्दी बताएं आप कि सुबेदार विठर राव दिनकर इनका सासन या इनका कार्यकाल कब से कब तक था तो हमको पता है कि 1790-796 तक कौन तो सुबेदार विठर राव में कर ने क्या किया था कार्य किया था सुबा वेवस्था के अंतरगत इस राज्य में मराठा सुबेदारों का मुख्याले निमने लिखित में से कौन था ये आपको बताना है ठीक है जल्दी बताएं आप लगा लिए आंसर आपने ठीक बढ़िया इससे पहले थोड़ा समय चर्चा कर लेता हूँ अपने पिछले क्वेश्चन पर पिछला क्वेश्चन किसके बारे में बोड़ रहा है आपको विठर राओ दिनकर के बारे में बोड़ रहा है और विठर राओ दिनकर हमको पता है कि जो रदनपूर की सत्ता रहती है उस पर बिंबजी भोशले की पतनी आनंदी भाई का क्या रहता है प्रभाव अधिक रहता है। जो रतनपूर राज जी की आय थी वो व्यंको जी के समय आते आते तक आधी हो गई थी। लगभग 6 लाख की आय रहती है किसके समय तो बिंबजी भोशले के समय रतनपूर राज जकी वो लगभग 3.5 लाख हो जाय रहती है कर्च के समय में तो व्यंको जी भोशले के समय में ठीक है। पिर दूसरे जो सुभेदार है वो कौन रहते हैं विठर राव दिनकर रहते हैं। अब विठर राव दिनकर के समय विठर राव दिनकर को आपको ध्यान में रखना है इनके प्रशासनिक सुधार है तो। तो इसके प्रशासनिक सुधार है तो 36 गड़ के अंतरगत मुख्य रूप से प्रशासनिक सुधार इनके द्वारा किया जाता है फिर से मैं एक बार चर्चा करता हूँ कि कल्चूरी के समय प्रशासनिक विवस्था कैसी थी और कल्चूरी के बाद मराठा के अंतरगत भी बिम्बा जी भोसले को ध्यान देते हैं ठीक है किसको ध्यान देते हैं बिम्बा जी भोसले कल्चूरी कल्चूरी के बाद फिर बिम्बा जी भोसले बिम्बा जी भोसले के उपरान विठर राओ दिनकर विठ्थर रहाओ, दिन कर समझ में आ रहा है तो कल्चुरी, कल्चुरी में हमने पढ़ा था कि पूरा प्रांत है प्रांत जो है, वो मंडलों में भी भाजीत है मंडल गड़ों में भी भाजीत है गड़ बारहो में विभाजित है और बारहो ग्राम में विभाजित है ये पढ़त हमने फिर देखा था हमने कि जो बिम्बजी रहते हैं वो कल्चूरियों की मंडल एवं बारहो इकाई को क्या कर देते हैं समाप्त कर देते हैं और फिर ये क्या लेकर आते हैं प्रांत प्रांत के अंदर सीधा गड़ और गड़ के अंतरगत ग्राम ठीक फिर विठ्ठर राओ दिनकर विठ्ठर राओ दिनकर जो रहते हैं ये विम्बजी द्वारा प्रयास किया गया एक अभियान क्या परगना पद्यती लाना उस परगना पद्यती को क्या करते हैं ये 36 गड़ में सफल रूप से लागू करते हैं प्रांथ के अंतरगत परगना और परगने के अंतरगत आपका क्या तो ग्राम ठीक है ये प्रांथ को क्या करते हैं परगने में बाड़ते हैं यहां परगड़ है तो उत्तर में ठारागड और दच्छिन में ठारागड 36 गड़ है तो इन 36 गड़ों को समाप्त करके क्या करते हैं 27 परगना बनाते हैं ठीक है पूरे 36 गड़ों किस में बाड़ते हैं तो 27 परगने में बाड़ते हैं और इसी पर सुबेदारी व्यस्था आती है तो सुबेदारी व्यस्था के अंतरगत 36 गर में मुख्य रूप से कौन रहते हैं यहां पे सुबेदार रहते हैं अब यहां पर आप राजा नहीं लगाएंगे ठीक है क्या लगाएंगे सुबेदार लगाएंगे यहां पर प्रांत में राजा था और यहां पर भी प्रांत में राजा था लेकिन शुवएदारी व्यस्ता के अंतरगत अभी हम ने देखा कि जो मराठा सासर थे विंग को जी भोशले वो कहाँ नहीं आ रहे थे वो रतनपूर नहीं आ रहे थे तो रतनपूर में मुख्य रूप से कौन सासन कर रहा था सुबेदार सासन कर रहा था ठीक मतलब रतन पूर में मुख्याला में कौन बैट रहा था सुबेदार ठीक है प्रांत में का सबसे बड़ा अधिकारी कौन था उस समय सुबेदार था फिर प्रांत किसमें बटा था परगने में तो हर परगने में क्या है? एक कमविजदार कारे करता था. तो परगने के अंतरगत प्रमुका अधिकारी क्या हो गया? कमविजदार हो गया. ग्राम मैं गौटिया तो रहे गई. ठीक है? और कौन-कौन गौटिया है प्रवेश करने का प्रयास किया था और बस्तर में प्रवेश करने का प्रयास किया था किसे मिलने जाते रहते हैं भोपाल पतनम के जमिदार से मिलने जाते रहते हैं लेकिन ये जब बस्तर प्रवेश करते रहते हैं तो जो बस्तर के अंतरगत इस्थानी गोण आदिवासी जो रहते हैं वो गोण आदिवासी क्या कर देते हैं उनका विरोध करते हैं और जेटी ब सक्झाखर्स को हम भोपाल-परवनिम्न सफंवर्च के नाम से जानते हैं किस नाम से जानते हैं how भोपाल-पटणम के संघर्स के नाम से जानते हैं जो कि कभ होता है 1795 में क्यों होता है तो जेटी आदिवासि' आदिवासियों के द्वारा होता है किसके द्वारा होता है तो इस्थानिय गोण आदिवासियों के द्वारा होता है क्लियर है यहां तक समझ में आ गया ठीक अब जो जेटी ब्लंट रहते हैं वो 17 दिनों तक वहीं पर गुमते रहते हैं नहीं मैं जाओंगा मैं जाओंगा करके लेकिन आदिवासी लोग बोलते हैं आए गई धर तो मारेंगे जहापड़ी जहापड़ ठीक है तो अंतता वो प्रवेस नहीं कर पाते तो जे टी ब्लंट प्रवेस नहीं कर पाते ठीक है क्यों क्योंकि जो आदिवासी थे उस समय के है ना उनको डर था कि जैसे यहाँ पर बारी हस्ता छेफ होता जाएगा तो उनकी जीवन सहली क्या होगी इससे प्रभावित होगी इसलिए वो किसी भी बारी व्यक्ति को बस्तर में प्रवेस करने देना नहीं चाहते थे ठीक है और यह प्रवेस कर भी नहीं पाते यहाँ पर आगे देखेंगे हम क कि सबसे पहले ही वो यूरोपी यात्री कौन थे जो बस्तर में प्रवेस करेंगे क्लियर है समझ में आ गया देखते हैं आप क्वेशन अपना सुभा वयस्ता के अंतरगत इस राज्य में मराठा सुवेदारों का मुख्यालय निम्न लिखीत में से कौन था तो क्या था आप सुमेलित नहीं है पूछ रहे इस बार आप क्या पूछा जा रहा है आपसे कि क्या सुमेलित नहीं है महिपत राओ आनंदी बाई से सत्ता संगर्स केशव गोविन पिंडारी आक्रमणों से रक्षा बिका जी गोपाल सरगुजा जमिदारी में हस्ता छेप सकरा महरी बस्तर जमिदारी पर आक्रमण इन में से क्या सुमेलित नहीं है जल्दी से आप अपना आंसर दीजे इन में से क्या सुमेलित नहीं है लगा लिए आपने आंसर ठीक देखे चरचकरते महिपत राओ आनंदी बाई से सत्ता संगर्स मैंने बताया था कि जब महिपत राओ क्या होते ह उनसे संघर्स भी होता है और उनके द्वारा कोई उलेकनी कारे नहीं किया जाता है केसव गोईन को हम जानते हैं कि 36 गड़ में सबसे लंबी आउधी के क्या थे यह तो सबसे लंबी आउधी के यह सुवेदार थे ठीक है और जो केसव गोईन थे इन्हों ने पिंडारियों के आक्रमण से क्या किया था 36 गड़ की जद्दा की रख्षा की थी किसने केसों गोई ने साथ ही इनके बारे में एक चीज और ध्यान रखना आपके इनके सासनकाल में एक यूरोपी यात्री कोल बुक कौन यूरोपी यात्री कोल बुक ने क्या किया था 36 गड़ की यात्रा की थी और कोल बुक ने बताया था कि जो 36 गड़ है वो गन्ना, धान गेहुँ की बहुत अच्छी पैदावार का छेत्र है लेकिन यहां के जो व्यापारी है वो क्या नहीं करते यहां की किसानों को उन सभी फसलों का सही जो मुल्य है वो नहीं देते सही रेट वहाँ पर उनको नहीं दिया जाता किसानों के साथ क्या हो रहा है सुभेदारी व्यस्ता के अंतरगात सोसन हो रहा है बिका जी गोपाल को हमने देखा था कि व्यंको जी भोसले के अधिन क्या थे ये चतिस गड़ के अंतिम सुबेदार थे साथ ही हमने देखा था कि 1809 से 1811 तक ये क्या रहते हैं तो सुबेदार की रूप में सासन करते हैं 1811 में क्या हो जाती है फिर तो 1811 में वेंको जी भोशले की मृत्तिव और वेंको जी भोशले की मृत्तिव उपरान अपस आप जब तक 36 गड़ का क्या नहीं करते हैं सत्ता नहीं समालते तब तक 1811 से 1816 तक जो बिकर जी गोपाल रहते हैं वो क्या करते हैं तो 36 गड़ में कारेवाहक राजा के रूप में सासन करते हैं साथ ही इन्होंने सरगुजा और जो छोटा नापपुर रियासत रहते हैं इनके मद्धे जो जमिदारों को विवाद रहते हैं उसमें क्या करते हैं हस्तचेप करते हैं और दोनों के मद्धे किनके किनके मद्धे सरगुजा रियासत और छोटा नापपुर नहीं किया गया था तो यही सुमेलित नहीं है आंसर क्या होगा आपका सकाराम हरी अगला बोर रहा है कौन सा जो कथन है वो सत्य है ठीक है कौन सा कथन सत्य है सुवेदार 36 गर में स्वतंत्र मराठा सासक थे दूसरा सुवेदार नागपूर के भोशला सासक के प्रतिनिधी थे सुवेदार 36 गर इस्थित भोशला सासक के अधिकारी था और चौथा सुवेदार का पद वनस परमपरा गत होता था शूबधार का जो पांध है वह वजया नोगत होता था है इसका कहने के मतलब यह हैं इसमें कौसेकर्ट है वह सकत्य है आरे हैं तो हमने देखा था कि शूबधार शतीज़मे ऍSwiltantar Maratha Shasak नही थे है न स्वiltantar Maratha Shasak यहाँ पर नहीं थे है तो ये किसन क्या हो जा रहा है आपका गलत हो जा रहा है सुवेदार 36 गर में स्वतनत मराठा सासक थे तो गलत स्वतनत मराठा सासक यहाँ पर नहीं थे सुवेदार नागपूर के भोस्ता सासक के प्रतिनीधी थे कि सुवेदार चतिसगर इस्थित भोस्ता सासक के अधिकारी थे तो आप देखें जो नागपूर के भोस्ता सासक थे वो क्या कर रहे थे एक मराठा को या एक अपने ही भाई बंधूं को क्या करते थे 36 गर में सासन का दाई तो सौंपते थे अब उनमें से जो एक भाई बंदू है जो 36 गर में सासन का दाई तो जिनको सौंपा गया है वो क्या कर रहे है 36 गर में सुवेदारों के माध्यम से सासन कर रहे है जैसे रगुजी द्विती है रगुम जी द्विती क्या कर दूए रगुजी द्विती क्या कर दिये टो चतित गशन के ले και कर दिये में क्माद क्म. तब आपका भी सही हो जाता, लेकिन इन दोनों आपसलों में से भी ज़्यादा सही क्या है आपका, तो सुवेदार चटिस गड़ इस्थित, मतलब व्यंको जी भोषले को तो जो रगुजी द्विति हैं, वो क्या कर दी हैं, चटिस गड़ के लिए उन्युक्त कर दी हैं, तो चटिस गड़ इस्थित भोषला सासक का क्या था? अधिकारी था, कौन? तो सुवेदार, ना की नागपुर के रगुजी द्वितिय का अधिकारी था, किसका अधिकारी था? तो वो व्यंको जी भोषले का अधिकारी था, किसकी बात मानता था? तो व्यंको जी भोषले की बात मानते था, ठीक है, किसके अधार पर यहाँ पर कर वसूलता था? तो व्यंको जी भोषले के आदेश के अधार पर कर वसूलता था, समझ में आ रहा है तो इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका सुवेधार 36 गर इस्थित भोसला सासा का क्या था अधिकारी था समझ में आ गया क्लियर अब देखते हैं अगला क्वेश्चन अगला क्वेश्चन बोल रहा है 36 गर के प्रसम सुवेदार महिपत राव दिनकर के समय में सासन की सारी सक्तियां आनंदी भाई की हाथों में थी दूसरा सुवेदार विठर राव दिनकर ने प्रसासन में परगना पद्यती लागू की तीसरा सुवेधार विकजी गोपाल की समय 36गव में पिंडारियों ने लूट की सही उत्तर चुनना है, एक दो तीन सही है, एक दो सही है, दो तीन सही है, एक एवफं तीन सही है जल्दी से उत्तर चुनिए आप लगा लिया आपने आंसर चर्चा करें फिर से इसके कथनों पर तो क्या बोड़ा पहला कथन 36 प्रथम सुवेदार महिपत राओ के समय सासन की सारी सक्ते किसके हाँ में थी आनंदी भाई की हाँ में थी बिल्कुल सही है दूसरा सुवेदार विठल दिनकर ने होती है तीन चीज अब पिंडारियों के संबंद में याद रखना पहला केसो गोविन जो रहते हैं उनके समय में आक्रमा होता है लेकिन वो क्या कर लेते हैं उनके मतलब पिंडारियों के आक्रमार से 36 गर्की जनता की क्या कर देते हैं वो सुरक्षा करते हैं ठीक है? 36 गड की सुरक्षा करते हैं किसे? पिंडारियों के आक्रमण से जो बिकर जी गोपाद रहते हैं इनके समय में पिंडारियों का जो आक्रमण है ठीक है? पिंडारी जो आक्रमण कर रहे थे ये पिंडारियों का आक्रमण अपने चरम सीमा पर था ठीक है मतलब सबसे ज़्यादा लूट पाथ की घटना पिंडारियों द्वारा किसके सासनकाल में हुई तो बिकल जी गोपाल के समय में हुई फिर तीसरा एक याद रखना अप्पस आपके अधिन अंतिम मतलब तीसरे सुवेदार और छटीस गड़ के अंतिम सुवेदार र्याद और अधिवाकर के समय में क्या होता है तो छटीस गड़ के अंतरगत पिंडारियों का दमन किया जाता है किसका दमन किया जाता है पिंडारियों का दमन किया जाता है तो तीनों कथन क्या है आपके सही है 36 पदस्थ मराठा सासक, मराठा सुबेदार एवं उनके घटनाए चार सुबेदार दिये हैं और चार घटनाए दी गई है इसमें महिपात्राओ दिन करके समय क्या हुआ था विठ्थल दिन करके समय क्या हुआ था केसव गोईन के समय क्या हुआ था और आपका बीका जी गोपाल के समय में क्या हुआ था जो विदेशी यात्री आये थे उनके संबंध में ये question है तो हमने देखा था कि महिपत राओ दिनकर के समय कौन आये थे तो फोरेश्टर आये थे 1790 में विठ्ठर राओ दिनकर के समय में कौन आये थे तो विठर राओ दिनकर के समय में JT Blunt आये थे कौन आये थे JT Blunt तो पहला का 2 सब में दिख रहे है दूसरा का 4 किस में दिख रहे है तो B और C में दिख रहे है तो आपका A और D क्या हो जा रहा है यहाँ पर Eliminate हो जा रहा है आगे देखतें केस ओगोईन तो केस ओगोईन के समय में कौन आये थे कोल ब्रूक आये थे केस ओगोईन के समय में कौन आये थे कोल ब्रूक आये थे तो कोल ब्रूक तो तीसरा का क्या आपका एक दो दो के बाद चार और चार के बाद एक है ना और फिर द, द प्रिकास जो B का जी गोपाल है उन्होंने सरगुजर यासत के उत्रधिकार पर क्या किया था तो प्रस्ण उठाया था उत्रधिकार पर क्या किया था उन्होंने प्रस्ण उठाया था तो 2, 4, 1, 3 बी क्या हो जा रहा है इसका आंसर हो जा रहा है ठीक है ये आज का हमारा अंतीम क्वेश्चन था आगे हम देखेंगे जो मराठा सासन के अंतरगत अगला जो हमारा पार्ट है जिसमें हमको क्या पढ़ना है तो ब्रिटिस अधीन मराठा सासन पुना मराठा सासन और साथ ही आज तक का यह वीडियो आप देखिए अच्छे से इसको पढ़िए अपना नोर्स प्रिपेर कीजिए और अपनी तयारी क्या करें अपने तयारियों को एक नया आयाम आप देते रहें अपनी गलतियों को यहां पर सुधारें जो भी आपसे गलतिया हो रही है उससे सीखें आ लाइक कीजिए कमेंड कीजिए और वीडियो को क्या करते जाएए लगतार सेयर करते जाएए धन्यवाद जैहिन जैच्छतिसगर्ड